Hello friends and students, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी ठीक होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छे से चल रही होगी। जैसा कि जो आपका बीएड का एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो एटी एटीथ जून को होगा, तो आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें डिस्कशन करेंगे हम सिलेक्शन प्रोसेस की, फ़ी क्या रहेगी आपकी, fee structure क्या रहेगा गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेजेस का, और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स कौन से हैं और बुक्स, और एक क्विक एनालिसिस करेंगे हम जो प्रीवियस ईयर का question paper है। तो आ, सबसे पहले आ, आपके मन में बहुत सारे डाउट्स होंगे। आ, एक डाउट्स ये होगा कि हमें पहले एमए करनी चाहिए या बीएड करनी चाहिए। तो अगर आपने टीचिंग में आने का मन बना लिया है तो मेरी आपको ये सजेशन रहेगी कि आप पहले अगर बीएड अफोर्ड कर सकते हैं जो प्राइवेट कॉलेजेस से, या जिसका गवर्नमेंट में होगा वहाँ पे तो कोई इशू नहीं है फीस का, तो उसको बीएड करनी चाहिए, क्योंकि एटलीस्ट आपके पास एक ऑप्शन आ जाता है कि आप जो है वो टीचिंग जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं टीजीटी के लिए। बाद में फिर आप एमए कर सकते हैं, उसमें कोई इशू नहीं है। फिर आपके पास एक और ऑप्शन हो जाता है आपका स्कूल लेक्चरर का, है ना। और अगर जिसने एमए करना करने का ही मन बनाया है तो फिर वो एमए कर सकता है, फिर उसके पास जो है वो बहुत सारे ऑप्शन आगे रहते हैं। तो इसमें आपको स्ट्रक्चर ऑफ एग्ज़ाम सबको पता है कि 150 क्वेश्चंस इसमें रहेंगे और फाइव सेक्शन में ये कुल टोटल जो है वो डिवाइड होगा, और सेक्शन वाइज आपको जो है वो अपनी तैयारी करनी है, है ना, कि कौन से सेक्शन में आप अच्छा कर सकते हैं। तो ये हमारे पास जो है वो टोटल सिलेक्शन सेक्शंस है और मार्क्स को जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, और इसी के अकॉर्डिंग जो है वो आपका ये रहेगा। आपके प्रोस्पेक्ट में भी ये दिया होगा, जैसे general awareness mainly Himachal Pradesh Pradesh के यहाँ से क्वेश्चंस रहेंगे, तो एचपीजी के जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पे। तो एचपीजी के तो आप पढ़ ही रहे हैं, और नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होगी, दो घंटे का ये पूरा का पूरा एग्जाम रहेगा। और इसमें आपको 35% क्वालिफाइंग मार्क्स तो चाहिए ही चाहिए, मतलब आउट ऑफ 150 53 मार्क्स जो वो जनरल कैटेगरी के लिए चाहिए, और आउट ऑफ इसमें जो 5% की छूट रहेगी कैटेगरी के लिए तो उसमें 30% चाहिए। आउट ऑफ 150 मतलब 45% जो है वो कैटेगरी वालों के लिए चाहिए। और अगर सरकारी कॉलेजेस में मान लो आपकी जो है वो मेरिट लो जाती है तो कम से कम आपके जो है वो इतने मार्क्स तो होने ही चाहिए, मतलब ये क्वालिफाइंग मार्क्स है, इससे नीचे अगर आपके होंगे तो फिर आपकी सिलेक्शन नहीं होगी। प्राइवेट कॉलेज में इशू नहीं है, कई बार जो है वो फिर इसमें भी छूट दे देते हैं जिसके फिफ्टी थ्री थर्टी फाइव परसेंट भी नहीं आते हैं, फिर बाद में जब सीट्स वेकेंट रह जाती है तो फिर 35% से नीचे वालों को भी ले लिया जाता है। लेकिन अगर आप जो है वो टीचिंग जॉब में जाना चाहते हैं तो एटलीस्ट आपके जो है 150 में से 153 तो आने ही चाहिए, 35% तो आने ही चाहिए। अगर वो आप ऐसे तुक्के से भी लगाएंगे तब भी जो है वो 35% जो है वो कोई इतना ज़्यादा टफ इशू नहीं है।
इसमें जो है वो लैंग्वेज सेकंड जो पोर्शन है लैंग्वेज एंड कंप्रीहेंशन है, हिंदी और इंग्लिश 20-20 नंबर की आएगी, हिंदी 20 की इंग्लिश। तो इसमें किसी का ग्रामर जो अब हिंदी का ठीक होगा, किसी का इंग्लिश का ठीक होगा। तो यहाँ पे भी आपको कम से कम 40 में से जो है वो twenty five thirty percent thirty number जो है वो 30 आपके आने चाहिए। लॉजिकल रीजनिंग है, इसमें जैसे मिसिंग वर्ड है, नंबर है, कैलेंडर है, रिलेशंस है, है ना, तो इस तरह के जो है डिस्टेंस के हैं, तो इस तरह के 20 क्वेश्चंस रहेंगे आपके। तो इस पे भी आप प्रैक्टिस, ये प्रैक्टिस से होगा रीजनिंग जो है। और knowledge of national commission and committees, ये 20 मार्क्स की रहेगी। और लास्ट जो इम्पोर्टेंट है वो है 40 मार्क्स इसमें है, टीचिंग एप्टीट्यूड है एंड एटीट्यूड। टीचिंग एप्टीट्यूड के साथ साथ यहाँ पे साइको भी आएगी, साइकोलॉजी भी आएगी, और अलग अलग थिंकर की जो थ्योरीज है उसके बारे में भी जो है वो यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा। तो यहाँ पे 40 मार्क्स इसमें से कम से कम, ये कोई फिक्स नहीं होता है जो टीचिंग एप्टीट्यूड होता है, तो उसमें जो है वो कुछ भी पूछ सकते हैं। तो ये 40 मार्क्स का रहेगा आपका, है ना। तो इस तरह से 150 मार्क्स बन गए। तो दो तीन जो शुरू के जो सेक्शन है आपके, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। अब आपके मन में होगा कि सीट्स कितनी है, तो इसमें जो गवर्नमेंट कॉलेज है जैसे HPU, इसमें जो है वो 100 सीट्स है, 2 यूनिट्स चलते हैं, 50 का एक यूनिट रहता है, और इसमें आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस में सीट्स जो है वो डिवाइड है। तो इसमें मेरिट जो है वो काफ़ी हाई जाती है। अगर आपके 120 तक है तो आप जो है वो सीट्स को आपको मिल सकती है। धर्मशाला जो कॉलेज है, टीचर एजुकेशन कॉलेज, यहाँ पे मतलब गवर्नमेंट का ही कॉलेज है ये, 250 सीट्स है, 5 यूनिट्स हैं यहाँ पे है, और यहाँ पे भी डिवाइड है कॉमर्स, आर्ट्स और डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रीम में। इसके बाद फिर प्राइवेट कॉलेज है, किसी में 100 सीट्स है, किसी में 200 सीट्स है, 4 यूनिट है, किसी में 2 यूनिट है और किसी में एक ही यूनिट है, है ना, तो 50 सीट्स है। तो कुल मिलाकर यहाँ पे जो है वो 8000 सीट्स बनती है प्राइवेट कॉलेजेस की। तो कहीं पे भी आपकी सिलेक्शन जो है वो हो जाएगी। लेकिन इसमें अगर प्राइवेट कॉलेज आप ले रहे हैं तो आप कोशिश कीजिए कि आपको जो है अपने डिस्ट्रिक्ट में ही कॉलेज मिल जाए, क्योंकि बाहर जो है वो रहने और खाने का खर्चा जो है वो अलग से इसमें रहेगा, है ना। तो ये हो गए आपके। अब ये क्विकली आप सर्टिफिकेट जो है वो बना लीजिए, जब आपकी काउंसलिंग होगी तो ये सारे के सारे सर्टिफिकेट्स फिर जो है वो आपको इधर उधर जाना पड़ता है। वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर है तो उसका सर्टिफिकेट बना लीजिए, कॉम्पिटेंट अथॉरिटी दी गई है, किससे बनेगा, बीपीएल किसी का है, आईआरडीपी है वो बना लीजिए, ओबीसी का किसी का है, एसटी एससी का है, फिजिकली हैंडीकैप्ड है कोई, और सिंगल गर्ल चाइल्ड जो है वो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, है ना, कोई एक ही लड़की है तो उसका उसके भी लिए भी जो है वो सीट रिजर्व की गई है। ईडब्ल्यूएस का भी सर्टिफिकेट जो है वो बना सकते हैं, यहाँ पे कॉम्पिटेंट अथॉरिटी दी है तो आपके पास सर्टिफिकेट सारे होने चाहिए ग्रेजुएशन का, और ये सारे के सारे जो सर्टिफिकेट है। अब आता है कि जो सिलेक्शन प्रोसेस है आपका वो टोटली मेरिट के बेस पे होगा आपका, है ना। तो मेरिट जो है वो वन ट्वेंटी वन ट्वेल्व से लेकर ट्वेंटी तक जो है वो आपकी इसमें जनरल कैटेगरी में पेपर पे डिपेंड करता है कि आपका पेपर किस तरह का आया है। अदर कैटेगरी की जो है नाइन्टी से हंड्रेड वन टेन तक जो है वो other category S T S C freedom fighter और अलग अलग जो है उनकी उस टाइप से मेरिट जो है वो जाएगी। और fee structure का आपके मन में डाउट होगा कि फ़ी कितनी रहेगी, तो गवर्नमेंट कॉलेज में इतना कोई इशू नहीं है, उसमें जो सब्सिडाइज सीट होती रह, रहती है वहाँ पे, तो ट्वेंटी से थर्टी थाउजेंड जो है वो पर एनम जो है वो उसमें फ़ीस रहेगी, है ना। और इसमें जो है five to ten thousand each semester में जो है वो लिया जाएगा। और प्राइवेट कॉलेज में जो है उसमें आपके मन में डाउट होगा कि कितनी है, तो इसमें जो है वन ट्वेंटी लैक्स है ना, एक एक लाख बीस हज़ार, एक लाख बीस हज़ार के लगभग जो है अप्रोक्सीमेटली मैं इसमें बोल रहा हूँ, ये फीस आपकी रहेगी। और पर जो सेमेस्टर फ़ी ली जाती है आपसे thirty five thirty eight thousand जो है वो हर सिक्स मंथ के बाद जो है उसमें ली जाती है। तो दो साल की रहती है, तो आप जो है वो एक लाख बीस हज़ार लेके या डेढ़ लाख तक सारा का सारा आपका खर्चा जो है वो इसमें आ जाएगा प्राइवेट कॉलेजेस का। अब हम बात करते हैं कि आपको तैयारी कैसे करनी है। तो ये हमारे पास कुछ बुक्स है इम्पोर्टेंट, आप जो बुक्स अभी पढ़ रहे हैं उसको ही पढ़िए। और इसमें जो latest जो भी बीएड एंट्रेंस एग्जाम पे बुक आई है या कोई आपके पास यूजीसी नेट की बुक होगी, टीचिंग एप्टीट्यूड उसमें दिया गया होता है, उसको पढ़िए। एचपीजीके के लिए ब्लोकरा की बुक पढ़िए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आकाश पब्लिकेशन की बुक आती है जिसमें कि प्रीवियस ईयर के question paper दिए गए हैं, उसको एक बार जो है वो आप पढ़ लीजिए, उसमें एक्सप्लेन भी किया गया है और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी दिए गए हैं। इसमें आर गुप्ता की भी आती है बीएड एंट्रेंस की, उसको भी आप पढ़ सकते हैं। एच जी पब्लिकेशन के ग्रामर ले लीजिए है अगर आपके पास, इंग्लिश और हिंदी के काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से मैक्सिमम क्वेश्चंस रहते हैं। और एस चांद का एक ग्रामर आता है इंग्लिश का, उसको अगर आपके पास है तो वो भी आप उसमें ऑब्जेक्टिव्स दिए गए हैं, सारे के सारे ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन इसमें रहेंगे। मतलब वो जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की जो जॉब्स होती है उस लेवल का ग्रामर है, तो उसको भी आप पढ़ सकते हैं। अरिहंत की बुक ले लीजिए जीके के लिए, छोटी सी बुक है एक, उसमें से सिंपल जीके आता है, इसमें ज़्यादा कोई टफ नहीं आता है, तो अरिहंत की या जो आप पढ़ रहे हैं उसको पढ़िए। इसमें मेन कमेटी और commissions after independence and before independence जो है वो आप इसमें कर लीजिए। जैसे वुड्स डिस्पैच है, मैकाले कमीशन से आप स्टार्ट कीजिए, वुड्स डिस्पैच है, फिर आपका हंटर कमीशन है, फिर आपका रेले कमीशन है 1902 या यूनिवर्सिटी एक्ट भी उसको कहा जाता है, फिर जो है वो सैडलर है 1917, है ना। इस तरह से आप कर लीजिए।
और फिर जो है वर्धा स्कीम ऑफ एजुकेशन है उसको आप कर लीजिए, है ना। हार्टो हार्टो कमीशन है 1930, वर्धा स्कीम ऑफ एजुकेशन है, फिर जाकिर हुसैन कमेटी है, और फिर आफ्टर इंडिपेंडेंस जो है वो राधा कृष्णम आयोग है उसको कर लीजिए। फिर जो है वो यूजीसी एक्ट है 1953 का, और कोठारी कमीशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है 1964, है ना। मुदालियर कमीशन है उसको कर लीजिए, और नेशनल स्कीम ऑफ एजुकेशन 1986, और उसके बाद जो है फिर आपका जो है यशपाल कमेटी है, और लास्ट में जो अभी अभी जो रिसेंटली आई है आपकी न्यू एजुकेशन पॉलिसी, उस पर आप थोड़े थोड़े से जो क्वेश्चंस है उसको देख लीजिए। इसके बाद साइको जो है वो मेन साइकोलॉजिस्ट जो है उसके बारे में आप जो है वो यहाँ पे पढ़ लीजिए थोड़ा थोड़ा सा। और इसके बाद जो है मेन इंडियन थिंकर जो है जैसे स्वामी विवेकानंद है, महात्मा गांधी है, जो जिन्होंने भी एजुकेशन के बारे में कुछ कहा है उसको आप थोड़ा सा जो है वो पढ़ लीजिए। और टीचिंग एप्टीट्यूड के लिए जो है वो आपने एक टीचर की तरह जो है वो अपने आप को रखना है वहाँ पे, इस तरह के जो क्वेश्चंस आएंगे, है ना। तो क्लासरूम मैनेजमेंट का है कि आप टीचर स्टूडेंट्स को किस तरह से जो वो टैकल करेंगे, है ना, उनकी ग्रीवेंसेस जो है, अलग अलग चीज़ें इसमें पूछी जाती है। तो एज ए टीचर आपको जो है वो वहाँ पे अपने आप को रखना है। तो आपका ये वाला पोर्शन जो है वो कंप्लीट। अब हम एक क्विक रिव्यू लेते हैं प्रीवियस ईयर के question paper का। ये मेरे पास two thousand twenty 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 nineteen का है, ये मेरे पास जो है वो 2020 का है। तो आपके पास भी जो question paper पड़े होंगे उसको आप जो है वो एक बार देख लीजिए, उससे आपकी बहुत सारी चीज़ें जो है वो क्लियर हो जाएंगी। उसको आपने प्रैक्टिस करना है, बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत सारी चीज़ें जो है वो आपकी क्लियर हो जाएंगी। तो इसमें जो फर्स्ट पोर्शन है आपका एच पी जी के का, इसमें आप देख रहे हैं कि काफ़ी काफ़ी इजी दिया गया है ये। हिमाचल प्रदेश की स्थापना कब की गई, तो ये सब आपको सब, आ, आप सबको पता है। हिमाचल प्रदेश का राज्य पक्षी कौन है, तो इस तरह के क्वेश्चन ये पूछे गए। कांगड़ा का प्राचीन नाम क्या है, मंडी टाउन की स्थापना किसने की, है ना। तो यहाँ से आप जो है वो कम से कम थर्टी में से आपके जो ट्वेंटी फाइव नंबर जो है वो आने चाहिए। हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा शहर कौन सा है, है ना। आम चुनाव कब हुए हिमाचल प्रदेश में, तो ये काफ़ी इजी क्वेश्चन जो है वो हिमाचल के इसमें है, है ना। ये जो सेकुलर शब्द का हमारे संविधान में कितनी बार यूज़ किया गया है, है ना। रंगा स्वामी कप किससे रिलेटेड है, इसमें राज्यसभा के अध्यक्ष कौन होता है, उपराष्ट्रपति होता है, आपको सबको पता है। ये जो है वो जो आपके नृत्य है उसके बारे में पूछा गया है, है ना। तो इस तरह से अवार्ड के बारे में या सिंपल जो आपको अरिहंत की मैंने बुक बताई उसमें से ये सारी की सारी चीज़ें हैं। तो आपको कोई इस तरह की बुक पढ़ने की जरूरत नहीं, ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन में जाने की जरूरत नहीं है। भारत की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन है, तो ये आप बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं सारी की सारी चीज़ें, है ना। तो ये जीके का जो क्वेश्चन है वो काफ़ी ईजी है। अब आप हिंदी का देखिए, यहाँ पे संधि वगैरह पूछी गई, संधि विच्छेद है या संधि करना है, है ना, या जो है वो तत्सम तद्भव इस तरह के शब्द दिए गए हैं, फिलिंग the blanks है, है ना। ये पर्यायवाची दिए गए हैं आपके। तो ये सारा का सारा एच जी पब्लिकेशन का जो आपका मैंने ग्रामर बताया उसमें दिए गए हैं। ये समास दिए गए हैं ना, यहाँ पे ये आपको एक जो पैरा आएगा उसमें से ही आपके जो है वो सारे के सारे इसमें क्वेश्चंस रहेंगे, तो इसको ध्यान से आप पढ़िए। तो इसमें इतना कोई ज़्यादा टफ नहीं है। ये इंग्लिश का दिया गया है, है ना, इसमें नंबर है, जेंडर है, इस तरह से जो है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, करेक्ट करना है स्पेलिंग्स को, है ना। यहाँ पे जो है फिलिंग द ब्लैंक्स है, है ना, करेक्ट प्लूरल है, सिंगुलर है, इस तरह से जो है वो ये दिया गया है सारा का सारा। तो ये हो गया इंग्लिश का। फिर यहाँ पे भी एक पैराग्राफ आएगा और उसके आंसर आपको नीचे देने पड़ेंगे, तो इसी में ही आंसर होते हैं। अब ये रीजनिंग है, है ना, तो इसमें आप रिलेशंस देख रहे हैं कि रीना कहती है कि अंजलि के पिता रमन मेरे ससुर, है ना, रामानंद के इकलौते बेटे हैं, तो पीहू जो है वो अंजलि की बहन की का रामानंद से क्या संबंध है। तो ये हो गए आपके रिलेशंस हो गए, ये मिसिंग वर्ड आ गए आपके, है ना, कोडिंग डिकोडिंग आ गई आपकी, ये टाइम आ गया, कैलेंडर आ गया, है ना। तो इस तरह से जो है ये सारे के सारे जो रीजनिंग है काफ़ी इजी रहती है प्रैक्टिस करने से, लेकिन ये आपको आती है, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना रहेगा ये। तो ये होगी रीजनिंग हमारी, है ना। तो इसमें देख देख रहे हैं आप काफ़ी सारे क्वेश्चंस है ये रीजनिंग के, तो यहाँ से भी आपके जो है वो होने चाहिए। अब ये कमीशंस और कमेटी आ गई है ना कि टेन प्लस टू और प्लस थ्री की शिक्षा का जो ढांचा था वो किस शिक्षा समिति ने दिया, है ना, शिक्षा आयोग 1964 जिसको कोठारी कमीशन हम कहते हैं। केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना कब हुई, इस तरह से जो free and compulsory education national knowledge commission की अध्यक्ष अध्यक्षता किसने की, है ना, कोठारी थी ये। हंटर कमीशन के बारे में यहाँ पे पूछा गया है। यूनिवर्सिटी कमीशन के अध्यक्ष कौन थे या एट प्रेजेंट कौन है। भारत का पहला मुफ्त विश्वविद्यालय कौन था, कब स्थापित किया गया, है ना, जैसे इग्नू इग्नू को स्थापित किया गया। विश्व बेसिक शिक्षा की तालीम जो है वो, है ना, ये पूछा गया है। हर एक को एक सीख दो, ये नारा किसने दिया था। तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस जो है, है ना, मुदालियर योग के बारे में यहाँ पे पूछा गया है, किससे संबंधित है ये, है ना। यहाँ पे जो है वो शिक्षा बौद्धिक उद्देश्य पर जोर दीजिए, ब्रह्मा समाज के संस्थापक कौन थे, ये थिंकर के बारे में पूछ रहे हैं, है ना। तो ये सारी की सारी चीजें जो है वो यहाँ पे आपको रहेगी, है ना। तो ये आ गया आपका। अब ये थिंकर आगे मेन मेन ये लास्ट का जो पोर्शन है, फिर ये टीचिंग एप्टीट्यूड का आ गया। ये एक शिक्षक को मित्र, दार्शनिक और मार्गदर्शक वाक्यांश द्वारा महिमा दी गई है क्योंकि, अब इसकी रीजन दिए गए कि क्यों दिया गया, तो एज ए टीचर आप सोचेंगे तो ये सारी की सारी चीजें जो है वो आपको क्लियर हो जाएंगी। तो ये सारा का सारा जो है पोर्शन टीचिंग एप्टीट्यूड के दिया गया है लास्ट तक। तो इस तरह से जो है फ्राइड है, फोबेल है, इनकी जो आ, क्या बोलते हैं एजुकेशन के बारे में, साइकोलॉजी, इसके बारे में आप कर सकते हैं। ये मेरे पास जो है वो latest 2020 का है, तो इसमें भी वो इसी तरह के क्वेश्चंस जो है वो दिए गए हैं एच पी जी की, और काफ़ी ईजी ये है। ठीक है, तो इस तरह से आप इसको जो है वो प्रैक्टिस कर लीजिए, डाउनलोड कर लीजिए, ऑनलाइन आपको ये मिल जाएंगे सारे के सारे क्वेश्चंस। और अगर आपके पास कोई बुक है तो उसमें भी ये सारे के सारे क्वेश्चंस जो है वो दिए होंगे। तो I hope इससे आपको हेल्प मिली होगी। आपका कोई सवाल हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे पूछ सकते हैं। Thank you very much.